हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes और मैं हूं बच्चों प्रज्वल सिंह, आपका स्टार्ट करता हूं केमिस्ट्री चैप्टर नंबर दो। तो बच्चों सबसे पहले आप देखिए हमने आपकी हेडिंग लगा रखी है क्या, एसिड्स। अब बच्चों एसिड्स क्या होते हैं? एसिड्स का बच्चों मतलब होता है खट्टा। क्या होता है बच्चों? खट्टा। तो ऐसे पदार्थ, ऐसे पदार्थ जो स्वाद में क्या हो बच्चों खट्टे, उन्हें हम क्या कहेंगे? अम्ल कहेंगे। एकदम सिंपल डेफिनेशन। अम्ल क्या बच्चों? ऐसे पदार्थ जो स्वाद में क्या हो बच्चों खट्टे होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? एसिड्स। एसिड्स का मतलब ही होता है खट्टा। इतनी बातें समझ में आई तो इसे हम लिख लेते हैं बच्चों। अम्ल क्या है? ऐसे पदार्थ जो स्वाद में, जो स्वाद में खट्टे होते हैं उन्हें अम्ल कहते हैं। उन्हें बच्चों क्या कहते हैं? अम्ल कहते हैं। इतनी बातें समझ में आई होगी आपको। अब हम बच्चों आपका देखेंगे स्वांटे आर्हेनियस ने अम्ल के बारे में क्या बताया। इसके बाद देखें बच्चों अम्ल का लिटमस पेपर प्रभाव क्या होता है, प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल बच्चों क्या होता है। तो सबसे पहले बच्चों इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि एसिड्स का मतलब क्या होता है बच्चों? एसिड्स, एसिड्स का मतलब बच्चों क्या होता है? खट्टा। क्या होता है? खट्टा। एसिड्स का मतलब बच्चों क्या होता है? खट्टा होता है। तो ऐसे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? आपका अम्ल कहते हैं। अब बच्चों जैसे क्या बच्चों आपने घर पर सिरका खाया होगा? सिरका, अगर बच्चों आपने सिरका खाया होगा तो सिरका का जो स्वाद होता है बच्चों खट्टा लगता है कि नहीं? हाँ, वो सिरका आपको खट्टा लगता है। और सिरका में क्या पाया जाता है? मतलब कोई अम्ल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? अम्ल। अब बच्चों सिरके को, सिरके में पाए जाने वाले अम्ल को क्या कहते हैं? एसिटिक अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं? एसिटिक अम्ल। क्या कहते हैं? एसिटिक अम्ल। क्योंकि बच्चों आपको पता होगा सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है बच्चों? एसिटिक अम्ल। अब बच्चों सिरके में पाए जाने वाले अम्ल को एसिटिक अम्ल क्यों कहते हैं? सिरके में पाए जाने वाले अम्ल को एसिटिक अम्ल क्यों कहते हैं बच्चों? तो इसका हम यहाँ पर एक शॉर्ट रीजन बता दे रहे हैं आपको, एस्टम। क्या बच्चों? एस्टम। एस्टम बच्चों एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है क्या? सिरका। जिसका मतलब क्या होता है बच्चों आपका? सिरका।
तो एसिटिक अम्ल, एस्टम सिरका, और एस्टम कौन सा वर्ड है बच्चों, ये याद रखिएगा आपसे, कौन सा वर्ड है, ये लैटिन वर्ड है। कौन सा वर्ड आपका? लैटिन शब्द है, और इसका मतलब क्या होता है बच्चों, सिरका होता है। अब बच्चों अगर हम बात करें किसके, स्वांटे आर्हीनियस के अनुसार, किसके, स्वांटे आर्हीनियस के अनुसार। अब स्वांटे आर्हीनियस ने बच्चों क्या बताया था, तो स्वांटे आर्हीनियस ने बच्चों जो अपनी संकल्पना दी थी, उन्होंने बताया था जल में घुलने वाले पदार्थों के आधार पर, जल में जो बच्चों आपके पदार्थ घुल रहे थे और, और वो घुलने के साथ साथ बच्चों अगर जैसे हम जल में कोई पदार्थ डाला और वह अपने आयन के रूप में टूट जाए, अगर कोई ने पदार्थ डाला बच्चों और अपने आयन के रूप में टूट जाए, तो अगर पदार्थ में बच्चों आपका H प्लस आयन मिल रहा है, अगर पदार्थ से क्या मिल रहा है आपका, जैसे हमने कोई पदार्थ लिया, पदार्थ को किसमें डाला बच्चों, जल में डाला, किसमें डाला, जल में डाला, और जल में डालने पर हमें क्या मिल रहा है आपका, H प्लस आयन मिल रहा है। क्या मिल रहा है बच्चों, H प्लस आयन, जिसको हम क्या कहते हैं, हाइड्रोजन आयन कहते हैं। क्या कहते हैं, हाइड्रोजन आयन कहते हैं। और H प्लस, H प्लस को ही हम क्या कहते हैं बच्चों, प्रोटॉन भी कहते हैं। तो इसका नाम क्या है बच्चों, इसका नाम क्या है आपका, हाइड्रोजन आयन। क्या नाम है, हाइड्रोजन आयन। और हाइड्रोजन आयन को ही बच्चों हम क्या कहते हैं आपका, प्रोटॉन कहते हैं। क्या कहते हैं आपका, प्रोटॉन, प्रोटॉन। क्या कहते हैं बच्चों, प्रोटॉन कहते हैं। क्या इतनी बात समझ में आई, क्या कहते हैं बच्चों, प्रोटॉन कहते हैं। इतनी बात समझ में आई। तो ऐसे पदार्थ जल में, कहाँ बच्चों, जल में क्या देते हो, H प्लस आयन देते हैं, हाइड्रोजन आयन देते हैं। उन्हें स्वांटे आर्हेनियस ने क्या कह दिया था, उनको स्वांटे आर्हेनियस ने क्या कह दिया था बच्चों, अम्ल कह दिया था। क्या कह दिया था, अम्ल कह दिया। क्या इतने बातें समझ में आई बच्चों? अम्ल क्या बच्चों, ऐसे पदार्थ जो जल में क्या देते हो, H प्लस आयन देते हो, मतलब हाइड्रोजन आयन देते हो, जिसको हम प्रोटॉन कहते हैं, उसको स्वांटे आर्हेनियस ने क्या कहा बच्चों, अम्ल कहा था। क्या इतनी बातें समझ में आई आपको? तो ये रहा बच्चों स्वांटे आर्हेनियस की परिकल्पना। तो अब कुछ बातें और बच्चों, अभी इनकी जो कल्पना है फेल हो जाती है बच्चों, परिकल्पना जो अपने दिए थे संकल्पना, वो क्या होता है बच्चों, फेल हो जाती है, क्योंकि कुछ ऐसे पदार्थ भी मिले जो आपके जल में घुल ही नहीं रहे थे, फिर भी तो अम्ल थे, और जिसमें बच्चों जो जल में घुलेंगे नहीं तो आयन तो देंगे नहीं, और जब आयन देंगे नहीं तो उसको हम एक्सप्लेन कैसे करेंगे ये अम्ल है स्वांटे आर्हेनियस के अनुसार। तो इनकी भी संकल्पना क्या हुई बच्चों, कुछ स्थितियों में क्या हुई, रांग साबित हुई। तो सबसे पहले हमने ये बात सीखा कि ऐसे पदार्थ जल में क्या देते हैं, H प्लस आयन देते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, आपका अम्ल कहते हैं। इतनी बातें आपको समझ में आई होगी, और इस बात को बच्चों हम लिख लेते हैं।
स्वांटे आर्हीनियस के अनुसार, स्वांटे आर्हीनियस के अनुसार ऐसे पदार्थ, ऐसे पदार्थ जो, जो जल में, जो जल में आयनित होकर, जो जल में आयनित होकर H प्लस आयन, क्या बच्चों H प्लस आयन, जिसको हम क्या कहते हैं हाइड्रोजन आयन, क्या कहते हैं बच्चों हाइड्रोजन आयन कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं हाइड्रोजन आयन देते हैं। ऐसे पदार्थ जो जल में आयनित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं उसे, उसे अम्ल कहते हैं। उसे बच्चों हम क्या कहते हैं अम्ल कहते हैं। ये स्वांटे आर्हेनियस ने बच्चों आपको बताया था। जैसे बच्चों हमने लिया एच सी एल, क्या लिया बच्चों एच सी एल, और एच सी एल को जैसे बच्चों हमने जल में घोला, एक्वस, एक्यू लिखा है बच्चों में, आप क्या लिखा है आपने एक्यू लिखा है। एक्यू का मतलब एक्वस सोल्यूशन, क्या होता है बच्चों एक्वस होता है, और एक्वस का मतलब होता है बच्चों जलीय विलयन। क्या होता है एक्वस का मतलब जलीय विलयन होता है। तो जैसे हमने एच सी एल को घोला जल में, तो बच्चों किसमें ब्रेक होगा बताइए आप, ये बच्चों ब्रेक होगा किसमें एच प्लस में, और किसमें ब्रेक होगा बच्चों सी एल माइनस में। किसमें ब्रेक होगा एच प्लस में, और किसमें ब्रेक होगा आपका सी एल माइनस में। तो एच प्लस दे रहा है बच्चों, अगर ये एच प्लस दे रहा है, आप देखिए ये क्या है आपका हाइड्रोजन आयन है, ये क्या बच्चा हाइड्रोजन आयन है। अगर बच्चों ये हाइड्रोजन आयन दे रहा है, क्या दे रहा है आपका हाइड्रोजन आयन दे रहा है, तो इसे हम क्या कहेंगे अम्ल कहेंगे। बच्चों क्या कहेंगे आपका अम्ल कहेंगे। और जैसे बच्चों हम और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमने आपका लिख दिया C S three C double O H, C S three C double O H, इसको हम क्या कहते हैं बच्चों एसिटिक अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं आपका एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल कहते हैं। और जो इसका बच्चों आई यू पी ए सी नाम होता है, क्या बच्चों आई यू पी ए सी नाम क्या होता है, आई यू पी ए सी नाम क्या होता है बच्चों एथेनोइक अम्ल होता है। क्या होता है एथेनोइक अम्ल होता है। अब जब बच्चों हमने एथेनोइक अम्ल को, क्या बच्चों जब हमने एथेनोइक अम्ल को किसमें बच्चों घोल दिया, जल में घोल दिया, किसमें घोल दिया जल में, इसका एक्वस विलयन बना दिया। और जब एक्वस विलयन बनाएंगे तो क्या मिलेगा बच्चों, C S three C double O minus, क्या मिलेगा, C S three C double O minus acetate ion. क्या मिलेगा बच्चों, एसीटेट आयन। और H प्लस आयन बच्चों अलग हो जाएगा, और क्या होगा, H प्लस आयन अलग हो जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? जब हमने एसिटिक अम्ल को लिया और एसिटिक अम्ल को किसमें घोल दिया बच्चों, जल में घोल दिया, तो हमें क्या मिला, एसीटेट आयन मिला। क्या मिला बच्चों, एसीटेट आयन मिला, और क्या मिला, हाइड्रोजन आयन मिला। तो इसको बच्चे क्या नाम देंगे, एसीटेट, एसीटेट आयन। और इसका क्या नाम बच्चों को पता है, और इसका भी नाम बच्चों याद रखिए क्योंकि ये भी आपसे कोई पूछ सकता है। इसका नाम क्या है आपका, क्लोराइड आयन। क्या है बच्चों, क्लोराइड, क्लोराइड आयन। इतने बात समझ में बच्चों, इसको हम क्या कहेंगे, क्लोराइड आयन कहेंगे, और इसको क्या कहेंगे बच्चों, एसीटेट आयन कहेंगे। इसका नाम क्या है, एसिटिक अम्ल, जिसका आईयूपीएसी नाम एथेनोइक अम्ल होता है। तो ये बच्चों जल में घुल करके आपका क्या दे रहे हैं, ये बच्चों जल में आपका घुल करके क्या दे रहे हैं, हाइड्रोजन आयन दे रहे हैं, इसलिए आप इन्हें क्या कहेंगे, अम्ल कहेंगे। क्या इतनी बातें आई समझ में? अगर हाँ तो बच्चों आप वीडियो को लाइक कीजिए। अब बच्चों हम बताते हैं आपका कि दुर्बल अम्ल और प्रबल अम्ल क्या होते हैं बच्चों। अम्ल के प्रकार देखिए, अगर हमने हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया, क्या लिया बच्चों, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया, तो जैसे ही हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को हम जल में डालते हैं, किसमें डालते हैं बच्चों, जल में डालते हैं, और जब जल में डालते हैं तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अपने आयनों के रूप में टूट जाता है। अब जब टूटेगा तो बच्चों क्या बनाएगा, हाइड्रोजन आयन बनाएगा और क्लोराइड आयन बनाता है। और जो हाइड्रोजन आयन और क्लोराइड आयन बच्चों बनता है 100% बनता है। कितने परसेंट बच्चों, 100%। कहने का मतलब जो आपका HCl होगा, जब उसको हम जल में डालेंगे तो उसका जो आयनन होगा, उसका जो आयनन होगा क्या होगा बच्चों, 100% होगा। क्या होगा, 100% होगा। मतलब आपका प्रबल अम्ल, ये इसके बच्चों में क्या होता है, HCl आपका एक प्रबल अम्ल है। क्यों प्रबल अम्ल है? क्योंकि बच्चों इसका जो आयनन होता है, क्या बच्चों, जो इसका आयनन होता है, जो इसका बच्चों आयनन होता है कितने परसेंट होता है आपका, 100% होता है। आयनन कितना परसेंट होता है, 100% होता है। अगर ऐसे अम्ल जिनका आयनन कितने परसेंट हो बच्चों, 100%, उन्हें हम क्या कहते हैं, प्रबल अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रबल अम्ल कहते हैं। जैसे बच्चों यहाँ पर हमने लिया है आपका एसिटिक अम्ल। क्या लिया बच्चों, एसिटिक अम्ल। अगर एसिटिक अम्ल को आप जल में घोलेंगे तो उसका जो आयनन बच्चों 100% नहीं होता है। You can say इसका बच्चों जो आयनन होगा 100% नहीं होगा। अगर 100% आयनन नहीं होगा तो आपको 100% H प्लस आयन तो नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे तो इसे हम क्या कहेंगे बच्चों, दुर्बल अम्ल कहेंगे। क्या कहेंगे, दुर्बल अम्ल।
तो कहने का मतलब बच्चों निकला, इसका जो आयनन होगा, इसका जो बच्चों आयनन होगा सौ परसेंट नहीं होगा, सौ परसेंट नहीं होगा। अगर सौ परसेंट इसका आयनन नहीं होगा तो इसको हम क्या कहेंगे बच्चों, दुर्बल अम्ल कहेंगे। तो ये तो पूरी की पूरी जो आपकी कल्पना है, यहाँ पर हमने जितने भी बच्चों हेडिंग लिख रखा है पूरा का पूरा हमने एक लाइन में बच्चों एक आपके आ, आप कह सकते हैं पाँच या दस मिनट का लेक्चर जो रहा है इसे हमने कंप्लीट कर दिया। अब बच्चों कुछ हम एक्स्ट्रा चीज़ें सीखेंगे जो आपको बच्चों बहुत ही काम में आएगी। तो बच्चों अब अम्ल कितने प्रकार के, दो प्रकार के, एक प्रबल और एक बच्चों दुर्बल। जिसका सौ परसेंट आयनन होगा उसको हम बच्चों क्या कहेंगे बताइए, प्रबल अम्ल कहेंगे। क्या कहेंगे, प्रबल अम्ल कहेंगे। मतलब बच्चों क्या कहेंगे, स्ट्रांग एसिड कहेंगे, स्ट्रांग एसिड्स कहेंगे, स्ट्रांग एसिड्स कहेंगे बच्चों। और जिसका सौ परसेंट आयनन नहीं होगा उसको क्या कहेंगे, दुर्बल अम्ल कहेंगे बच्चा। क्या कहेंगे, दुर्बल अम्ल कहेंगे। और दुर्बल अम्ल मतलब क्या अच्छा, उसको क्या कहेंगे, दुर्बल अम्ल कहेंगे। और दुर्बल अम्ल मतलब क्या, वीक एसिड। क्या बच्चों, वीक एसिड्स। और जब सौ परसेंट जिसका आयनन होगा बच्चों उसको हम क्या कहेंगे, प्रबल अम्ल कहेंगे। और जो जिसका सौ परसेंट आयनन नहीं होगा उसे हम क्या कहेंगे, वीक एसिड, दुर्बल अम्ल कहेंगे। क्या ये इतनी बातें क्लियर हो गई? अगर क्लियर हो गई बच्चों तो हम आगे आपका चलते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे आपके अम्ल के प्रकार, टाइप्स ऑफ एसिड। क्या बच्चों, टाइप्स ऑफ एसिड। अब बच्चों यहाँ पर आप समझिए, अम्ल के प्रकार हमने देख लिया, एक दुर्बल और एक प्रबल अम्ल। बच्चों अम्ल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। पहला बच्चों क्या होगा, प्रबल अम्ल, जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, स्ट्रांग एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं आपका, स्ट्रांग एसिड कहते हैं, S T R O N G, strong acids कहेंगे बच्चों। और स्ट्रांग एसिड कैसे किसे कहते हैं बच्चों, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ऐसे अम्ल, ऐसे अम्ल जिन जिसका आयनन, जिसका आयनन कितने परसेंट हो बच्चा, सौ परसेंट होता है, जिसका आयनन सौ परसेंट होता है उसे उसे प्रबल अम्ल, उसे प्रबल अम्ल कहते हैं। उसे क्या कहते हैं बच्चों? प्रबल अम्ल कहते हैं। जैसे, जैसे मेरे बच्चे क्या होगा आपका H C L, H two S O four, H N O three, E T C. जैसे बच्चों हमने आप एच सी एल का तो आयनन बताया था, अब H two S O four का आयनन देख लीजिए बच्चों। अब जब H two S O four को बच्चों क्या करते हैं, जल में घोलते हैं, तो ये किसमें ब्रेक होगा बच्चों। अब देखिए बच्चों यहाँ से आपको क्या मिलेगा, हाइड्रोजन है ना, तो यहाँ से आपको टू एच प्लस आयन मिलेगा। और ये बच्चों एस ओ फोर यहाँ से कितने आयन निकले, दो एच प्लस आयन निकले, तो एस ओ फोर पे दो माइनस चार्ज आएगी, तो S O four two minus, S O four two minus. और इसको क्या कहते हैं बच्चों, सल्फेट आयन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, सल्फेट आयन। क्या कहते हैं बच्चे, सल्फेट आयन कहेंगे। क्या कहेंगे, सल्फेट आयन कहेंगे। और इसका नाम क्या पड़ता है बच्चों, इसका नाम क्या पड़ता है, हाइड्रोजन आयन, आपको मालूम ही है। और इसका नाम बच्चों S two S O four को हम क्या कहते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, सल्फ्यूरिक, सल्फ्यूरिक अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल कहते हैं। और बच्चों यहाँ पर आप देखिए कि सल्फ्यूरिक अम्ल कितने हाइड्रोजन आयन देता है, तो बच्चों यहाँ पर कितना है, विस्थापित हाइड्रोजन आयन की संख्या, ये अक्सर बच्चों पूछ लेते हैं, विस्थापित hydrogen ion S two S O four में विस्थापित हाइड्रोजन आयन बच्चा कितना है, दो है ना, तो कितना बच्चों, दो है। ये बच्चों आप याद रखिएगा कि जब S two S O four हम जल में घोलते हैं तो किसमें टूट जाता है, टू एच प्लस में, S O four two minus में, जिसको हम हाइड्रोजन आयन और क्या कहते हैं बच्चों, सल्फेट आयन कहते हैं, जिसको हाइड्रोजन आयन और क्या कहते हैं, सल्फेट आयन कहते हैं। और हाइड्रोजन आयन बच्चों होगा, अगर कोई पूछे S two S O four कितने हाइड्रोजन आयन देता है, तो आप क्या बताएंगे, विस्थापित हाइड्रोजन आयन बच्चों कितना है, यहाँ पर खुद देखिए दो है, तो हम इसे बच्चों क्या बताएंगे, दो बताएंगे। तो अब बच्चों अगर आपका हम देखें कि दुर्बल अम्ल बच्चों, क्या दुर्बल अम्ल, वीक एसिड्स, क्या बच्चों, वीक एसिड्स। अब बच्चों वीक एसिड्स क्या होते हैं, अगर आपसे कोई पूछे वीक एसिड क्या होते हैं तो आप क्या बताएंगे बच्चों, तो ऐसे अम्ल बच्चों, ऐसे अम्ल जिनका आयनन सौ परसेंट नहीं होता, ऐसे अम्ल जिनका आयनन सौ परसेंट नहीं होता, हम क्या कहेंगे, वीक एसिड, दुर्बल अम्ल कहेंगे। तो क्या लिख लिए बच्चों, ऐसे अम्ल, ऐसे अम्ल जिनका आयनन, जिनका आयनन सौ परसेंट नहीं होता है, जिनका आयनन सौ परसेंट नहीं होता है, उसे, उसे दुर्बल अम्ल, उसे दुर्बल अम्ल कहते हैं। जैसे बच्चों ने क्या ले लिया आपका C S three C double O H acetic अम्ल ले लिया, और एसिटिक अम्ल को हमने किसमें डाला, जल में डाला। तो हम क्या देखते हैं बच्चों, एसिटिक अम्ल किसमें ब्रेक हो जाता है, C S three C C O minus में और एच प्लस आयन में। इसका आयनन सौ परसेंट बच्चों नहीं होता है, इसका आयनन सौ परसेंट नहीं होता है, आप लिख सकते हैं इसका आयनन सौ परसेंट नहीं होता है, सौ परसेंट आयनन, सौ परसेंट आयनन नहीं होता है। और जब सौ परसेंट आयनन नहीं होता है तो इसे बच्चों हम क्या कहेंगे, दुर्बल अम्ल कहेंगे। क्या इतनी बातें आपको समझ में आ गई बच्चों? इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आ गई होगी। अब बच्चों हम आपका एक एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कशन कर लेते हैं, वह क्या है बच्चों, वह आपका क्या है, थोड़ा गौर कीजिए बच्चों। जल में आपके कितने प्रकार के आयन पाए जाते हैं, जल के आयन। अब बच्चों जल के आयन क्या होता है, जल का फार्मूला क्या होता है बच्चों, एच टू होता है। अब एच टू होता है और जल बच्चों में कौन कौन से आयन होते हैं बच्चों, एच प्लस आयन होते हैं और क्या होते हैं आपके हाइड्रोक्सिल आयन होते हैं। क्या होते हैं बच्चों, एच प्लस आयन होते हैं और क्या होते हैं, हाइड्रोक्सिल आयन होते हैं। इसको बच्चों हम क्या कहते हैं, इसका नाम क्या है बच्चा, हाइड्रोक्सिल। क्या नाम है बच्चा, हाइड्रोक्सिल, हाइड्रोक्सिल आयन। क्या कहते हैं बच्चों, हाइड्रोक्सिल आयन कहते हैं। क्या इतनी बातें समझ में आई बच्चों? इसका क्या नाम है, हाइड्रोक्सिल आयन है। और हाइड्रोजन आयन का आकार बहुत छोटा होता है बच्चों, हाइड्रोजन आयन का आकार बहुत छोटा होता है और हाइड्रोजन आयन का आकार बहुत छोटा होने के कारण, और यहाँ पे बच्चों क्या होते हैं आपके लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं बच्चों, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं और आकार बहुत छोटा है बच्चों और इस पर प्लस चार्ज है तो आसानी से कहाँ पर अटैक कर लेता है, एच टू ओ पर। क्या करेगा, एच टू ओ पर अटैक करेगा। तो जैसे ही एच टू ओ पर अटैक करेगा तो कितने हाइड्रोजन हो गए बच्चा, एक यहाँ पर, दो यहाँ पर, कितने हो गए बताइए, थ्री हो गया। और ऑक्सीजन है तो बच्चों ऑक्सीजन लगाइए। तो जब हाइड किसने अटैक किया, इसका पॉजिटिव चार्ज ने अटैक किया, एच प्लस ने अटैक किया, तो पॉजिटिव चार्ज किस पर आ जाए बच्चों, इस पर आ जाएगा ऑक्सीजन पर। और इसको बच्चों हम क्या कहते हैं, हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। क्या कहते हैं, हाइड्रोनियम आयन। क्या कहते हैं बच्चा, हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। मतलब कहने का एक चीज़ निकल के आ गया बच्चों कि एच टू ओ में कितने प्रकार के आयन है बच्चों। एच टू ओ में अगर बात करें बच्चा आयन की, तो आयन बच्चों तीन प्रकार के, एक हाइड्रोजन आयन है, और बच्चा अगला क्या है, हाइड्रोक्सिल आयन है, और अगला क्या है बच्चों, हाइड्रोनियम आयन है। तो ये तीन आयन बच्चों आपको दिख रहे हैं। एच टू में कितने आयन है? तीन प्रकार के आयन है, एक एच प्लस आयन है, एक माइनस ओ एच आयन है, और एक क्या है, एक H three O plus ion है। तो आपका एच टू ओ बच्चों कितने प्रकार के आयन रखता है? तीन प्रकार के आयन रखता है। तो यही पर आपके स्वांटे आर्हेनियस ने काम किया था बच्चों। तो उन्होंने बताया कि जो एच प्लस देता है उसे हम क्या कहेंगे? अम्ल कहेंगे। जो एच प्लस देता है बच्चों उसे हम क्या कहेंगे? अम्ल कहेंगे। और जो क्या देता हो, हाइड्रोक्सिल आयन देता है उसे हम क्या कहेंगे बच्चों? क्षार कहेंगे। क्या कहेंगे? क्षार कहेंगे। तो ये बातें बच्चों बाद में भी आपको हम डिस्कशन में लेंगे, तो यहाँ पर बहुत गौर करने वाली बात नहीं, गौर यहाँ पर कीजिएगा। एच टू को कितने प्रकार के आयन? तीन प्रकार की एच प्लस और माइनस ओ एच और एच थ्री ओ प्लस। क्या इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई? अगर बच्चों यहाँ तक समझ में आई तो बच्चों आप वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है बच्चों, अब हम आपका लेक्चर स्टार्ट करेंगे बच्चों, नेक्स्ट लेक्चर जो आपका होगा अम्लों के प्रॉपर्टी के बारे में। अभी तो बच्चों हमने यहाँ पर देख लिया कि आपके अम्ल होते क्या हैं और अम्ल के विषय में बच्चों अलग-अलग संकल्पना आई है। इसके बाद ही बच्चों आपकी संकल्पना है ब्रॉन्स्टेड लॉरी की संकल्पना है। अब उसको भी बच्चों आपके सिलेबस में हुए तो आप डिस्कशन नहीं करते हैं, आपकी केवल स्वांटे आर्हेनियस के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन है, तो यहाँ पर बच्चों ने स्वांटे आर्हेनियस का जो परिकल्पना है डिस्कशन कर लिया। तो आई होप बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर बच्चों आपको पसंद आई हो तो इसे आप लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर बच्चों पहली बार आए हो तो इसे बच्चों सब्सक्राइब कीजिए। और बच्चों मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों जय हिंद और जय भारत।